ओम शांति। सुनते हैं 18 फेब 83 के अव्यक्त बाप दादा के मधुर महावाक्य। आज की अव्यक्त वाणी में बाबा ने टाइटल आज की अव्यक्त वाणी का है, सदा उमंग उत्साह में रहने की युक्तियाँ। आज की मुरली में बाबा ने सबका दिल का कौन सा एक ही उमंग उत्साह है, फिर बाबा ने बड़े ते बड़े उत्साह की बात कौन सी है, थर्ड बाबा ने कौन से संकल्प करना माना माया का आवाहन करना है, लास्ट बाबा ने कौन सा स्लोगन सदा मस्तक में स्मृति में रहे। तो आओ सुनते हैं 18 February 83 की मुरली, सदा उमंग उत्साह में रहने की युक्तियाँ। सदा सेवा की लगन में मगन बनाने वाले बाप दादा बोले, आज सर्व बच्चों के दिलाराम बाप बच्चों के दिल की आवाज़, दिल की मीठी मीठी बातों का रेस्पॉन्ड देने के लिए बच्चों के बीच में आए हैं। अमृत वेले से लेकर बाप दादा चारों ओर के बच्चों के भिन्न भिन्न राज भरे हुए साज सुनते रहते हैं। हाँ, दिल के अंदर जो राज भरे हैं ना, उनके साज बाबा सुनता है। सारा दिन में कितने बच्चों के और कितने प्रकार के साज सुनते होंगे। हाँ <laughs> हर एक बच्चे के भी समय समय भिन्न भिन्न साज होते हैं। हाँ, कभी उलाहनों के साज हैं, तो कभी गुणगान करने के साज हैं, कभी दिल शिकस्त का साज बज रहा है, तो कभी किसी से बदला लेने का साज चल रहा है, कभी प्रभु की याद में मग्न होने का, कभी तो विश्व सेवा का, कभी घृणा का, अनेक प्रकार के साज। तो हर एक बच्चे के भी समय समय भिन्न भिन्न साज होते हैं। सबसे पहले ज़्यादा नेचुरल साज कौन सुनता है? बाबा ही सुनेगा और कौन सुनेगा। नेचुरल वस्तु सदा प्रिय लगती है, तो सब बच्चों के भिन्न भिन्न साज सुनते हुए बच्चों के सार में मुख्य बातें सुनाते हैं। जी बाबा, सभी बच्चे यथाशक्ति लग्न में मग्न अवस्था में स्थित होने के लिए व मग्न स्वरूप के अनुभवी मूर्त बनने के लिए अटेंशन बहुत अच्छा रखते चल रहे हैं।
सबकी दिल का एक ही उमंग उत्साह है कि मैं बाप समान समीप रतन बन सदा सपूत बच्चे का सबूत दूं। हम्म, सुना, सबकी दिल का एक ही उमंग उत्साह, क्या कि मैं बाप समान समीप रतन बन सबूत सपूत बच्चे का सबूत दूं। यह उमंग उत्साह सर्व के उड़ती कला का आधार है। हर एक के दिल में धधक है, बाबा का नंबर वन बच्चा बनो। हाँ, यह उमंग का शुद्ध और दृढ़ संकल्प विजयी बनाने में विशेष शक्तिशाली शस्त्र बन जाता है। कभी भी उमंग उत्साह को कम नहीं करना। हम्म। उमंग है, क्या उमंग है, फिर सुनिए। मुझे बाप समान सर्व शक्तियों, सर्व गुणों, सर्व ज्ञान के खजानों से संपन्न होना ही है। क्या उमंग है? मुझे बाप समान सर्व शक्तियों, सर्व गुणों, सर्व ज्ञान के खजानों से संपन्न होना ही है, क्योंकि कल्प पहले भी मैं श्रेष्ठ आत्मा बना था। एक कल्प की तकदीर नहीं, अनेक बार की तकदीर लकीर भाग्य विधाता द्वारा बांधी गई है, खींची हुई है। हम्म? एक कल्प की तकदीर नहीं, लेकिन अनेक बार की तकदीर की लकीर भाग्य विधाता द्वारा खींची हुई है। इसी उमंग के आधार पर उत्साह स्वतः ही उत्पन्न होता है। उत्साह क्या होता? उत्साह क्या होता? वाह मेरा भाग्य। जो भी बाप दादा ने भिन्न भिन्न टाइटल दिए हैं, उसी स्मृति स्वरूप में रहने से उत्साह अर्थात खुशी स्वतः ही रहती है और सदा ही रहती है। वाह वाह, जो टाइटल है ना, बस उसको बाबा कहते स्मृति में रखो तो खुशी सदा रहेगी और स्वतः रहेगी। सबसे बड़े ते बड़े उत्साह की बात है। अब सुनो, सब पहले उमंग बताया, अब बाबा उत्साह की बात बता रहे हैं। सबसे बड़े ते बड़े उत्साह की बात है कि अनेक जन्म आपने बाप को ढूंढा, लेकिन इस समय बाप दादा ने आपको ढूंढ, आप लोगों को ढूंढा। <laughs> हाँ, अनेक जन्म हम मंदिरों में क्या, तीर्थ स्थानों में क्या, कहाँ कहाँ नहीं ढूंढा, और अभी इस जन्म में बाप दादा ने आप लोगों को ढूंढा। भिन्न भिन्न पर्दों के अंदर छिपे हुए थे। हम्म, लगता है विदेश का ग्रुप बैठा है तो वो तो कई पर्दों के अंदर छिपे हुए थे, और भारत में भी बहुत पर्दे हैं, किसी को धर्म का, किसी को गुरुओं का, किसी को उन पर्दों के अंदर से भी ढूंढ लिया ना, बिछुड़कर कितने दूर चले गए? हम्म भारत देश को छोड़कर कहाँ चले गए? हाँ जैसे बाप बच्चों को हाँ उलाहना देता ना, कहाँ चले गए तुम भारत देश को छोड़ के? धर्म कर्म देश रीति रसम कितने पर्दों के अंदर आ गए। तो सदा इसी उत्साह और खुशी में रहते हो ना। कौन सा? बाप ने अपना बनाया था, आपने बाप को, बाप ने अपना बनाया या आपने बाप को अपना बनाया? पहले मैसेज तो बाप ने भेजा था ना। हम्म जिसको भी, हमें भी, किसी को भी निमंत्रण जैसे, वो तो बाबा ने ही भेजा था ना। <laughs> चाहे पहचानने में कोई ने कितना समय, कोई ने कितना समय लगाया, तो सदा उमंग और उत्साह में रहने वाली आत्माओं को, एक बल एक भरोसे में रहने वाले बच्चों को, हिम्मते बच्चे मददे बाप का सदा ही अनुभव होता रहता है। हम्म होना ही है, यह है हिम्मत। इसी हिम्मत से मदद के पात्र स्वतः ही बन जाते हैं और इसी हिम्मत के संकल्प के आगे माया हिम्मतहीन बन जाती है। पता नहीं होगा या नहीं होगा, मैं कर सकूंगा या नहीं, यह संकल्प करना माया का आवाहन करना है। जब आवाहन किया तो माया क्यों नहीं आएगी? ये संकल्प आना अर्थात माया को रास्ता देना। जब आप रास्ता ही खोल देते हो तो क्यों नहीं आएगी? हाँ, कौन सा संकल्प आना जो रास्ता खोल दिया, पता नहीं होगा या नहीं होगा, मैं कर सकूंगी या नहीं। बाबा ने कहा बस समझो डोर खोल दिया माया का। यह संकल्प आना अर्थात माया को रास्ता देना। जब आप रास्ता ही खोल देते हो तो क्यों नहीं आएगी? आधा कल्प की प्रीत रखने वाली रास्ता मिलते कैसे नहीं आएगी? इसलिए सदा उमंग उत्साह में रहने वाली हिम्मतवान आत्मा बनो। विधाता और वरदाता बाप के संबंध से बालक तो मालिक बन गए, बालक सो मालिक बन गए, सर्व खजानों के मालिक, जिस खजाने में अप्राप्त कोई वस्तु नहीं, ऐसे मालिक उमंग उत्साह में ना रहेंगे तो कौन रहेगा? हाँ, किस बात के? सर्व खजानों के मालिक, जिस खजाने में अप्राप्त कोई वस्तु नहीं, ऐसे मालिक उमंग उत्साह में ना रहेंगे तो कौन रहेगा? अब सुनो, यह स्लोगन सदा मस्तक में स्मृति रूप में रहे। क्या हम ही थे, हम ही हैं और हम ही रहेंगे।
याद है ना? इसी स्मृति ने कहाँ तक लाया है? सदा इसी स्मृति, हाँ, सदा इसी स्मृति भाव। अच्छा, आज तो डबल विदेशी सबसे ज्यादा से ज्यादा दूर देशवासी, दूर से आने वाले बच्चों से मिलने के लिए आए हैं। वैसे तो भारत के बच्चे भी सदा अधिकारी हैं, फिर भी चांसलर बन चांस देते हैं, इसलिए भारत में महादानी बनने की रीति रस्म अब तक भी चलती आती है। सर्व के एक संकल्प द्वारा विश्व की अनेक आत्माओं को बाप के समीप आने का संदेश मिला। अभी इसी संदेश द्वारा जगी हुई ज्योति अनेकों को जाग जगाती रहेंगी। डबल विदेशी बच्चों ने अपने दृढ़ संकल्प को साकार में लाया और भारतवासी बच्चों ने भी अनेक नाम फैलाने वाले, संदेश पहुंचाने वाले विशेष आत्माओं को समीप लाया। हम्म। भारतवासी बच्चों की भी बाबा महिमा कर रहे हैं और डबल विदेशियों की भी। कलमधारियों को भी स्नेह और संपर्क में समीप लाया। कलमधारी कौन? मीडिया वाले। कलम की शक्ति और मुख की शक्ति दोनों ही मिलकर संदेश की ज्योति जगाते रहे। इसके लिए बाबा ने कहा डबल विदेशी बच्चों को और देश में समीप रहने वाले बच्चों को, दोनों को बधाई। मेहनत बच्चों की और मोहब्बत बाप की। अच्छा, ऐसे सदा उमंग उत्साह में रहने वाले, सदा बाप दादा की मदद के पात्र, हिम्मतवान बच्चे, सदा सेवा की लगन में रहने वाले, सदा स्वयं को प्राप्त हुई शक्तियों द्वारा सर्व आत्माओं को शक्तियों की प्राप्ति कराने वाले, ऐसे बाप के सदा अधिकारी व बालक सो मालिक बच्चों को बाप दादा का विशेष स्नेह संपन्न याद प्यार स्वीकार हो। अच्छा, ओम शांति।
ये एक प्रेरणादायक वीडियो है, जरूर देखें, कोई भी मिस न करे।